श्री गनेशा या नमाहा नमशकार दोस्तों दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है चंद्रमा का हमारी दैनिक जीवन में विशेश महत्व होता है क्यूंकि चंद्रमा सबसे गतिमान ग्रह है और हमारे रोज की जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं जैसे चंद्रमा एक जैसा नहीं होता हमारा दिन भी एक जैसा नहीं होता तो आईए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम लेकर आ रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपको बहुत ही शुबफल देने वाले हैं जी हां इस दिन चंद्रम आपकी कुंडली में सब्तम भाव में रहेंगे, सब्तम भाव में चंद्रमा के होने से आपका मन शान्त रहेगा, प्रसन रहेगा, आप टेंशन फ्री रहोगे, जोश और उत्साह सुबे से ही आपके अंदर देखने वाला होगा, इस दिन खास करके स्त्री और आपके ससुराल पक्स से लाब होने की आपको बहुत ज्यादा संभावना रहेगी इस समय में आप कई मामलों में सफलता हासिल करोगे आपका life partner आपको पूरी तरह से सहयोग करेगा इस समय में आप अपनी जन्मभूनी से और विदेश से दोनों और से धन कमा सकते हो इस समय में आपकी आर्थ आपके छेत्र में अच्छा प्रदर्शन करोगे जोतिस विद्या आध्धात्म जैसी चीजों में आपकी रुची ज्यादा होगी इस समय में आपकी बोली में मिठास नजर आएगी और आपकी बुद्धी तीव्रगती से काम करेगी आप इस दिन कुछ नया सोचोगे अपने क काफी अच्छा रहेगा मोज मस्ती भरा प्रसनताव आनन से भरा दिन रहेगा ग्रहनक्षत्र आपको आज पूरा सहयुक करेंगे तो आपके प्रेम जीवन में आगे बढ़ने के लिए नए कदम आगे बढ़ाने के लिए पूरानी तकरार मिटाने के लिए और नए गुमने फिरने के लिए enjoy करने के लिए काफी अच्छा रहेगा यात्राय करने के लिए भी समय हर तरह से अनुगूल है अगर students की बात करें तो students इस समय में बहुत अच्छा perform करेंगे आपके लिए समय बहतरीन रहेगा concentration अच्छी रहेगी यह समय जम कर पढ़ाई करने का है अच्छे स्वास्ते के लिए अच्छा रूटीन बनाए और उस पर चले ताकि आप हमेशा फिट रहे सके अपनी स्वास्ते के अनुसार अच्छा डायेट प्लान बनाए और उसे अच्छे से निभाए योगा करे प्रानयाम करे सुबह टहलने जरूर जाए बीमारी आप से दूर ही रहेगी इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है दोस्तों ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है लेकिन कभी-कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की अगर व्यक्ती का भागय उसका साथ देता है तो कम महनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तू कई बार एसा देखा गया है कि व्यक्ती के जीवन में कई ऐसी घट्नाए घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ एसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारो तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारतमक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है, जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है, हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते हैं. अगर आप कही बाहर से आते है और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते है तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कहीं से भी बाहर से आते हैं कहीं भी जूते चपल फेक देते हैं कहीं पर भी उतार देते हैं कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट् ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगय पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस थान पर रखे अगर कोई नेगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तों इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तों एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चपके उपर जीन चीजों का हमें काम नहीं होता ह उन्हें हम घर के चपके उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चपके उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जी भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीचे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप रखें पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगह साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिक इस से सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है। और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए आप अपने घर को हमेशा साब सुतरा रखे। कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साब सफाई जरूर करे। दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्यदार मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं, बस वहां तक सिमीत है, अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है, कुछ फोटो रखे तें, उने भी साफ करते रहना चाहिए, जीन चीजों को हम मेंटेन नहीं कर पातें, साफ नहीं जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवर में उसी तरह की घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद